जैसे अना थाले से हम उसी बच्चे को गोद लेते हैं, जिसका इस संसार में कोई न हो, ठीक उसी प्रकार इस संसार में भगवान भी उसी ब्यक्ति को अपनाते हैं, जिसका इस संसार में कोई न हो अर्थात जिस ब्यक्ती ने भीतर से सबका त्याग कर दिया है अथवा तो जिस ब्यक्ती को दुनिया के सारे लोगों ने त्याग कर दिया है ऐसे लोगों को भगवान तुरंट अपना लेते हैं जैसे की रामाहिण में एक बहुत करूण प्रसंग है कि जब माता के कई ने दश्रत जी से दो बरदान मांगे उस में उस बरदान का बहुत भयंकर दुस परडाम हुआ सबसे पहले तो चौदा वर्स के लिए भगवान श्री राम चंदर जी को लखन जी को माता सीता जी को बन में जाना पड़ा उसके बाद दश्रत जी की मृत्यों हो गई फिर तीनों माताएं बिद्वा हो गई अयोध्या की सारी प्रजा अनात हो गई ऐसा भयंकर दुस परड़ाम हुआ अताह अयोध्या के सारे लोग जो है के कही से घ्रणा करने लगे उसकी मिंदा करने लगे और यहां तकी उनके अपने ही पुत्र भरत ने माता केकई को मा कहना छोड़ दिया उस समय माता केकई को अपने करनी पर बहुत पचतावा हुआ बहुत पिडा हुई और एक दिन की बात है माता केकई ने बिचार किया कि अब जो है मुझको सब लोगों ने ठुकरा दिया अब केवल मृत्यू ही मुझको गले लगा सकती है अब केवल मृत्यू ही मुझे शांती दे सकती है अतह माता केकई ने एक दिन इस धरती से कहा कि हे धरती तु फट जा मैं जो है तेरे भीतर समा जाना चाती हूँ उस समय धरती माता ने कहा कि छमा करे देवी चुकि आप राम बिरोधी हैं और जो राम बिरोधी है उसको मैं अस्थार नहीं दे सकती अब जो है माता केगई ने यमराज जी से कहा कि हे यमराज जी आप जो है मुझे को नरक में डाल दीजिए उस समय यमराज जी ने कहा कि हे देवी निशित ही हम नरक में पापियों को स्थान देते हैं लेकिन हे देवी आपने राम जी को जंगल में भेज करके ऐसा पाप किया है इतना बड़ा पाप किया है कि इस पाप का प्रहशी तो नरक में भी नहीं है इसलिए छमा करे देवी हम आपको नरक में भी अस्थान नहीं दे सकते उस समय माता के कई को इतना दुख हुआ कि उस दुख का आप कोई पार नहीं दिख रहा था सारे अयुध्यावाशी घ्रणा करने लगे भारत जी ने मा कहना छोड़ दिया धरती ने अस्थान देने से इंकार कर दिया यम्राज जी ने नरक में भी अस्थान देने से इंकार कर दिया सब लोगों ने माता केकई का त्याग कर दिया लेकिन हमारे संत लोग कहते हैं कि जब सभी लोगों से तिरस्कृत वही माता केकई जब चित्र कूट में भगवान राम के पास गई उस समय भगवान राम ने आगे बढ़ करके सब से पहले माता केकई को प्रडाम किया और प्रडाम करके भगवान राम ने दोनों भुजा को पहला करके माता केकई को गले से लगा दिया उनको घ्रदै से लगा दिया उस समय मा के कई जो है भगवान के करुणा को देख करके जोर जोर से रोने लगी उस समय भगवान राम ने कहा कि मा सभी लोगों ने तुम्हारा त्याग कर दिया ना तो बहुत अच्छा हुआ क्योंकि अगर कोई व्यक्ति तुम्हें प्रेम करता तो तुम्हारा मन थोड़ा उस व्यक्ति में भी लगा रहता लेकिन आज सबने ठुकरा दिया तो बहुत अच्छा हुआ क्योंकि अब तुम्हारा पूरा मन मुझ में ही लगेगा इस तरह से यह प्रसंग बड़ा है लेकिन कहने का भाव यह है कि इस प्रसंग से साबित होता है कि जिस व्यक्ति को सब लोग ठुकरा देते हैं उस व्यक्ति को भगवान अपना लेते हैं दरवार में बांके पिहारी के दुखदर्द मिटाये जाते हैं दुनिया के सताए लोग यहां सीने से लगाये जाते हैं जिसको सब ठुकरा देते हैं भगवान उसको अपना लेते हैं अतह इस प्रसंग से हम सब को बहुत सुन्दर सिक्षा मिलती है कि अगर हमें भी सारी दुनिया ठुकरा दे तो हमें भी निरास नहीं होना चाहिए भगवान की भक्ति करने चाहिए भगवान हमें भी अपना लेंगे हरे कृष्ण